गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वोकैबुलरी सेशन की। डॉक्यूमेंट की पीडीएफ के लिए आप मुझसे Telegram Group पर जुड़ जाइएगा। Telegram Group का नाम है RT Classes। पहले एडिटोरियल से पहला वर्ड है आज का बायलेटरल। बायलेटरल का मतलब होता है जिसमें दो व्यक्ति इन्वॉल्व हों, द्विपक्षीय हो, दोनों तरफ हो। यहाँ समझौते की किसी तरह की संधि की बात की गई है इंडिया और यूएस की। तो दो तरफा होना, द्विपक्षीय कोई समझौता होना, इस तरह से उससे बोला गया है बायलेटरल। सिनोनिम्स है two sided, mutual, dual, binary और बायपार्टाइट। एंटोनिम्स है वन साइडेड, अनरिक्वाइटेड और यूनिलेटरल। वोटरी, एडिटोरियल में वर्ड यूज़ हुआ है वोटरीज, मतलब बहुवचन में यूज़ हुआ है ये वर्ड, प्लूरल में। तो वोटरी का मतलब होता है किसी का भी समर्थक होना, चाहे वो पॉलिटिकली सेंस में हो या फिर किसी रिलीजन से का समर्थक हो, किसी धर्म का समर्थक हो, अनुयायी होना, किसी का <clears throat> भक्त होना, उसे बोला गया है वोटरी। सिनोनिम्स है devotee, adherent, follower, partisan, believer और एडमायरर। एंटोनिम्स है मेंटर, इंसर्जेंट और एंटागनिस्ट। ट्रेल ब्लेजिंग, ट्रेल ब्लेजिंग का मतलब होता है अग्रणी होना किसी क्षेत्र में, दूसरों को मार्ग दिखाना, पथ प्रदर्शक, मार्गदर्शक होना, उसे बोला गया है ट्रेल ब्लेजिंग। सिनोनिम्स है पायनियरिंग, इनोवेटिव, रेवोल्यूशनरी, एडवांस्ड और इन्वेंटिव। एंटोनिम्स है डम्प, अनसोफिस्टिकेटेड, अनएजुकेटेड और बनाल। अनप्रेसिडेंटेड, अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसी कोई घटना जो आज से पहले कभी घटित ना हुई हो, अभूतपूर्व या अद्वितीय, तो उसे बोला जाता है अनप्रेसिडेंटेड। सिनोनिम्स है unparalleled, novel, singular, unusual, exceptional और यूनिक। एंटोनिम्स है ट्रेडिशनल, फैमिलियर, ऑर्डिनरी, टिपिकल और प्रेसिडेंटेड। एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बारे में छानबीन करना, खोज करना, अनुसंधान करना, उसे बोला गया है एक्सप्लोरेशन। सिनोनिम्स है investigation, examination, probe, study, research. Antonyms है टार्डीनेस, इग्नोरेंस, कवर और फाइंड। कैटापुल्ट, कैटापुल्ट का व्यक्ति का मतलब होता है किसी भी चीज़ को थ्रो करना, वस्तु या व्यक्ति को अचानक से बहुत ज़ोर से किसी चीज़ को फेंकना फोर्सफुल मैनर में, उसे बोला गया है कैटापुल्ट। सिनोनिम्स है hurl, throw, propel, launch, shoot. Antonyms है स्टेशनरी, एजिटेट, ब्लॉक और काम।
कन्फ्रंटेशन, कॉन्फ्रंटेशन का मतलब होता है, कल भी वर्ड आया था ये, कॉन्फ्रंटेशन का मतलब होता है किसी भी बात को लेकर आपस में अनबन होना, लड़ाई झगड़ा होना, आमना सामना होना, डट कर मुकाबला करना, विरोध करना किसी चीज़ का, उसे बोला गया है कॉन्फ्रंटेशन। सिनोनिम्स है conflict, encounter, clash, fight. Antonyms है एग्रीमेंट, काम, कंसेंसस और पीस। डिफिडेंट, डिफिडेंट का मतलब होता है जो संशयी व्यक्ति हो, शक करे, संदेहवादी, आत्मविश्वासहीन, जिसे अपनी ही योग्यता, योग्यता पे, एबिलिटी पे या स्ट्रेंथ पे <clears throat> अपनी ही शक्ति में विश्वास ना हो, उसे बोला जाता है डिफिडेंट। सिनोनिम्स है टिमिड, शाई, बेसफुल, मॉडेस्ट, टिमरस और हम्बल। एंटोनिम्स है कॉन्फिडेंट, डिजायरस और सैसी। डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है दूसरों से किसी तरह का भेदभाव करना, किसी की कुछ ज़्यादा ही तरफदारी करना, पक्षपात करना, उसे बोला गया है डिस्क्रिमिनेशन। सिनोनिम्स है discernment, judgement, prejudice, बायस। एंटोनिम्स है फेयरनेस, इंडिफरेंस, जस्टिस और एक्सेप्टेंस। मिसगिविंग्स, मिसगिविंग्स का मतलब होता है किसी बात को लेकर हम संदेह में हैं, चिंता होना, शंका, किसी तरह का अविश्वास, उसे बोला गया है मिसगिविंग्स। ये वर्ड कल भी आया था एडिटोरियल में। सिनोनिम्स है एप्रीहेंशन, सस्पिशन, क्वाम, डाउट और मिसट्रस्ट। एंटोनिम्स है फेथ, कॉन्फिडेंस, ट्रस्ट और सर्टेनिटी। क्रैकडाउन, क्रैकडाउन का मतलब होता है अपराध रोकने के लिए कड़ी कार्रवाई करना, सख्त कदम उठाना, उसे बोला जाता है क्रैकडाउन। सिनोनिम्स है clamp down, repression, suppression, restriction, onslaught. Antonyms है बिगिनिंग, अबेट, एडवांटेज, असिस्ट और बेनिफिट। डिसेंट, डिसेंट का मतलब होता है कि किसी बात को लेकर, किसी मुद्दे को लेकर आपस में मतभेद होना, असहमति होना, एक दूसरे के विरोधी होना, उसे बोला गया है डिसेंट। सिनोनिम्स है disagree, differ, dissension, objection. Antonyms है एग्री, असेंट, अप्रूवल और एक्सेप्ट। यहाँ से सेकंड एडिटोरियल शुरू हो रहा है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। पहली बार चैनल पर विजिट करें तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। सेकंड एडिटोरियल से पहला वर्ड है अटेनमेंट। अटेनमेंट का मतलब होता है किसी तरह की उपलब्धि होना, अचीवमेंट, किसी तरह की उपलब्धि, कोई चीज़ प्राप्त करना, उसे बोला गया है अटेनमेंट। सिनोनिम्स है achievement, accomplishment, success, fruition, triumph. Antonyms है फेल्योर, डिजास्टर, डिफीट और लूजर। स्पर, स्पर का मतलब होता है किसी भी चीज़ को एनकरेज करना या किसी को बढ़ावा देना, सपोर्ट करना, किसी बात को प्रेरित करना, किसी को किसी काम करने के लिए प्रेरित करना या फिर प्रोत्साहित करना, उसे बोला जाता है स्पर। सिनोनिम्स है prod, urge, encourage, stimulus. Antonyms है डिस्करेज, ब्लॉक, डिसवेड और हिंड्रांस।
पैरिटी, पैरिटी का मतलब होता है किसी भी चीज़ की बराबरी करना, समानता, समतुल्यता, उसे बोला गया है पैरिटी, मतलब बराबर होना, इक्वल। सिनोनिम्स है equality, equivalence, similarity, par, uniformity. Antonyms है डिस्क्रिपेंसी, डिस्प्रपोर्शन और अनइक्वल। इंपेरेटिव, इंपेरेटिव का मतलब होता है ऐसी कोई बात या ऐसा कोई काम जो बेहद ज़रूरी हो, बहुत ज़्यादा आवश्यक होना, अति महत्वपूर्ण, अत्यावश्यक, उसे बोला गया है इंपेरेटिव। सिनोनिम्स है essential, necessary, vital, crucial. Antonyms है माइनर, अननेसेसरी, नीडलेस और इनएसेंशियल। विशस, विशस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा वॉलेंटली मैनर में पेश आना, वॉलेंट मैनर में, निर्दयता के साथ, निर्मम, बहुत क्रुएलिटी के साथ व्यवहार करना, खराब होना, बहुत दुष्ट होना, उसे बोला गया है विशस। सिनोनिम्स है cruel, savage, wicked, evil. Antonyms है गुड, काइंड, नाइस और बेनेवोलेंट। पेंडेमिक, कॉमन वर्ड हो चुका है ये तो सभी को आता होगा पेंडेमिक। सर्वव्यापी जो महामारी या विश्व, विश्वव्यापी महामारी होती है या ऐसी कोई प्रॉब्लम, उसे बोला जाता है पेंडेमिक। <clears throat> सिनोनिम्स है एपिडेमिक, वाइड स्प्रेड, प्रेवलेंट, पेस्टिलेंस और यूनिवर्सल। एंटोनिम्स है स्पेसिफिक, एक्सक्लूसिव, इनकम्प्लीट और लिमिटेड। फ्रेजिलिटी, फ्रेजिलिटी का मतलब होता है नाजुकपन होना किसी चीज़ में, बहुत ज़्यादा जिसे ईजिली हर्ट किया जा सके, कोमलता होना, easily, quality of being easily damaged और डिस्ट्रॉयड, उसे बोला जाता है फ्रेजिलिटी। सिनोनिम्स है delicacy, weakness, infirmity, debility, vulnerability. Antonyms है रेजिलियंस, पावर, स्ट्रेंथ और वॉयलेंस। कंस्ट्रेंट, कंस्ट्रेंट का मतलब होता है किसी भी बाधित करना, किसी को कोई काम करने से बाधित करना, रोकना, अवरुद्ध करना, लिमिट करना किसी को, उसे बोला गया है कंस्ट्रेंट। सिनोनिम्स है forced, strained, curbed, bound, compelled. Antonyms है फ्रीड, अनअफेक्टेड, अबंडेंट और अलाउड। पैट्रियार्कल, पैट्रियार्कल का मतलब होता है जहां पुरुषों की ही चले, पुरुष प्रधान समाज, पुरुषों को जहां ज़्यादा प्राथमिकता दी जाए एज कंपेयर टू फीमेल, उसे बोला गया पैट्रियार्कल। सिनोनिम्स है फादरली, पैटर्नल, एंसेस्ट्रल, पैट्रियार्किक। एंटोनिम्स है फेमिनिस्ट, एडवांस्ड, कॉमन और अनफादरली। स्टॉल्ड, ये लास्ट वर्ड है आज का। स्टॉल्ड का मतलब होता है किसी भी काम को ना होने देना, टालना, हिंड्रेंस पैदा करना, किसी तरह की रुकावट पैदा करना, उसे बोला गया है स्टॉल्ड। <coughs> माफ कीजिएगा। सिनोनिम्स है स्टॉप्ड, डेडलॉक्ड, हॉल्टेड, स्टॉप। एंटोनिम्स है ऑनगोइंग, एडवांस्ड, अफुट और स्कटल्ड। ये लास्ट वर्ड था आज के सेशन से। आई होप आपको सेशन फ्रूटफुल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आज भी काफ़ी सारे वर्ड्स आपको नए मिले होंगे और बहुत सारे वर्ड्स आपके रिवाइज भी हुए होंगे। ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव वर्ड्स हैं आज, ट्वेंटी टू वर्ड्स। इस सेशन में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.